Very good morning, most welcome my friend. आज हम लोग बात करते हैं अनदर बायोकेमिकल टेस्ट के बारे में। कुछ ऐसे बायोकेमिकल्स टेस्ट ये भी डिज़ाइन करते हैं कि कौन से बैक्टीरिया साल्ट कंसंट्रेशन को सर्वाइव करते हैं, हाई सॉल्ट कंसंट्रेशन को। उनमें से एक बायोकेमिकल टेस्ट है जिसे हम साल्ट टॉलरेंस टेस्ट बोलते हैं। जाकर कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स या बैक्टीरियाज होते हैं जो कि हाई साल्ट को भी एज ए यूज करते हैं एनर्जी के रूप में या source of the element formation the cell walls या कंपोनेंट के रूप में। तो ऐसे बैक्टीरियाज को डिफ्रेंशिएट, आइसोलेट और सेपरेट करने के लिए इस बायोकेमिकल टेस्ट को यूज किया जाता है कि बहुत सारे बायोकेमिकल अगर सिमिलर आ रहे हैं और वो बैक्टीरिया हाई साल्ट को भी सर्वाइव कर रहा है तो उस टाइप के टेस्ट को यूटिलाइजेशन करना मस्ट होता है और आइडेंटिफाई करने के लिए, क्योंकि ये हाई साल्ट को भी एज ए रेजिस्टेंट यूज कर लेते हैं और उसमें उस मीडिया में भी ग्रो कर जाते हैं जाकर। स्पेशली डिज़ाइन है Enterococcus को Non-Enterococcus से सेपरेशन करने के लिए। अगर हमारे बहुत सारे बैक्टीरिया से बहुत सारे केमिकल टेस्ट सिमिलर आ रहे हैं, Enterococcus Non-Enterococcus नहीं सेपरेट कर पा रहे हैं, तो we need to go for this salt tolerance test में लैब मैनुअल मेथड या लैब्स में ये बायोकेमिकली आइडेंटिफाई आइसोलेट कर लेते हैं ऐसे बैक्टीरियाज को। इसका बेसिक प्रिंसिपल से कोई भी सॉल्ट्स होता है, हाई सॉल्ट कंसंट्रेशन होता है, सबसे पहले डिस्टर्ब करता है किसी भी सेल्स को, लिविंग सेल्स को, उसके ऑस्मोटिक प्रेशर को, ऑस्मोटिक इनबैलेंस को, ऑस्मोटिक इक्विलिब्रियम को डिस्टर्ब करता है, जिसके कारण उसकी सेल परमेबिलिटी या सेल वॉल की डिस्टर्ब, प्लाज्मा मेम्ब्रेन की परमेबिलिटी डिस्टर्ब होती है और जो इनसाइड सेल वॉल का साइटोप्लाज्म है वो बाहर निकल आता है और सेल बिकम डेड हो जाती है। इस टेक्निक्स को यूटिलाइज करते हैं और इस टेक्निक के अंदर जो भी ये हाई सॉल्ट कंसंट्रेशन बैक्टीरियाज हैं वो अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं, रजिस्ट करते हैं, they can not disturb by this high salt concentration and grow करते हैं। उनको हम अगर किसी लैब मैनुअल मेथड द्वारा 48 आवर के लिए ग्रो करके इस हाई सॉल्ट कंसंट्रेशन मीडियम में यूज करते हैं या ग्रो कराते हैं तो देखते हैं कि वो सर्वाइव कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। अगर कर रहे हैं तो पॉजिटिव आ रहे हैं, टॉलरेंस है जाकर, अगर नहीं आ रहे हैं तो इंटॉलरेंस हो जाते हैं। सबसे पहले हिंजा डिवाइस ने इसको टेक्निक को डेवलप किया था, इसके फार्मुलेट किया था हाई सॉल्ट कंसंट्रेशन को, इसे क्वाड्री फार्मुलेशंस बोलते हैं जाकर। और हाई सॉल्ट कंसंट्रेशन में बहुत से रेंज ऑफ बैक्टीरिया इनहिबिट हो जाते हैं और इनको अलाउ नहीं करते हैं किस तरह के हाई सॉल्ट कंसंट्रेशन में ग्रो करें, और जो ग्रो करते हैं वो पॉजिटिव होते हैं, जो नेगेटिव होते हैं, जो नहीं ग्रो करते हैं। क्वाड्री फार्मुलेशंस में जो हमारा मीडिया होता है उसमें चार चीज़ें हम और ऐड करते हैं जाकर, कार्बोहाइड्रेट, डेक्सट्रोज और colour indicator along with 6.5% of the sodium chloride को। तो कि इस सोडियम क्लोराइड का जो परसेंटेज है ये एक स्टैंडर्ड परसेंटेज होता है जाकर, जिस तरीके से बैक्टीरिया ग्रो करें इस तरीके के, क्योंकि इसके ऊपर सारे बैक्टीरिया तो नहीं ग्रो कर सकते, तो उसके बाद हम आइडेंटिफाई करते हैं जाकर, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट है, बैक्टीरिया यूज करेगा एनर्जी के रूप में और फॉर्मेशन करेगा जाकर बाई प्रोडक्ट, बाई प्रोडक्ट में एसिड का फॉर्मेशन होता है और एसिड जो फार्म, फार्म होती है जाकर उसकी वजह से पीएच चेंजेस होता है, नीचे जाता है पीएच यानी, यानी कि एसिडिक होता है, और इसकी वजह से जो इंडिकेटर यूज कर रहे हैं ब्रोमोक्रिस्टल पर्पल्स, जो पर्पल कलर से येलो कलर में चेंज हो जाए। और जैसे ही इंक्यूबेशन पीरियड इसका पूरा होता है 48 आवर के, हम कलर को ऑब्जर्वेशंस करते हैं, लिक्विड मीडिया को या ग्रोथ मीडिया में देखते हैं जाकर, तो टर्बिडिटी फॉर्मेशन, क्योंकि सेल का नंबर बढ़ रहा है उसकी वजह से एसिड फॉर्मेशन हो रहा है, एसिड जो फॉर्म हो रहा है वो कलर चेंजेस कर रहा है पर्पल टू येलो, तो हम उसको वहाँ पे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। मीडिया में यूज करते हैं जो हमारा मेन मीडिया होता है ब्रेन हार्ट इन्फ्यूजन ब्रॉथ, उसमें हम सोडियम क्लोराइड का six point five percent percentage use कर रहे हैं जाकर, बाकी सारे कंस्टिट्यूएंट सिमिलर होंगे जाकर। आप किसी भी लैब में अगर एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं तो उसमें वहाँ बुक में ये सारे कंस्टिट्यूएंट्स वहाँ प्रॉपरली मिल जाएंगे। By the way I already wrote here, you can also utilize from here. Procedures में आते हैं, जैसे हमारा मीडिया फॉर्मेशन हो जाता है या लिक्विड होता है या अगार होता है, फिर हम उसमें इनोकुलेट करते हैं। 18 आवर से 24 आवर का फ्रेश कल्चर होता है। इनोकुलेट करने के बाद हम उस कल्चर्स को इंक्यूबेट करते हैं 535 से 37 डिग्री सेंटीग्रेड 48 आवर के लिए। उसके बाद जो ग्रोथ आती है उसको ऑब्जर्व करते हैं जाकर, अगर टर्बिडिटी आ रही है, ग्रो आ रहा है जाकर, कलर चेंज हो रहा है तो पॉजिटिव या नेगेटिव आ रहा है, तो उस तरीके से रिजल्ट का इंटरप्रिटेशन कर लेते हैं जाकर। अगर कुछ नहीं हो रहा तो यानी कि सेल्स बिकम डेथ, और यानी कि no visibility, no turbidity, no color changes, that means the bacteria can be died, can maybe not present. So ये एक रिजल्ट शो करने लगता है। अगर आप इस पिक्चर्स में देख के देख सकते हैं, अगर सबसे पहले फ्रेशली जो अनइनोकुलेटेड है और जो इनोकुलेट करते हैं नेगेटिव टेस्ट देख रहे हैं, सिमिलर आ रहा है, कोई उसमें टर्बिडिटी या कलर चेंजेस नहीं आ रहा। जो पॉजिटिव आ रहा है वो कलर चेंजेस कर रहा है और टर्बिड हो रहा है, यानी कि उसके अंदर ग्रोथ हो रही है, नंबर ऑफ सेल्स बढ़ रहे हैं, तो वहाँ पर कंसंट्रेशन ऑफ लिक्विड में ज़्यादा हो रहा है जाकर। तो इस तरीके से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कौन सा टॉलरेंस है, कौन सा इनटॉलरेंस है जाकर। सारे बायोकेमिकल टेस्ट की तरह ये भी एक बायोकेमिकल टेस्ट होता है जिसमें कि लिमिटेशंस, प्रिकॉशंस मस्ट होते हैं जाकर, कितना साल्ट होना चाहिए जाकर, कितना परसेंटेज का होना चाहिए जाकर। कुछ ऐसे इनोकुलेशंस बैक्टीरिया कंटामिनेशन ना हो, जैसे कि स्ट्रेप्टोकोकस एलिगैक्टिस, ये भी पॉजिटिव और फॉल्स टेस्ट दे सकता है जाकर, तो इनोकुलेशन के दौरान प्रॉपरली हैंडल करना चाहिए ताकि कोई कंटामिनेशन ना हो। लाइट का कितना होना चाहिए, हर किसी बायोकेमिकल या लैब मैनुअल मेथड द्वारा या कोई भी Molecular टेस्ट होता है, प्रिकॉशंस मस्ट, बिकॉज कोई भी एक्सपेरिमेंट अच्छे से नहीं करोगे तो वहाँ पर कंटामिनेशन, फॉल्स निगेटिव टेस्ट आने की चांसेस बढ़ जाते हैं जाकर। क्वालिटी कंट्रोल्स में जो बैक्टीरिया को स्टैंडर्ड मान के हम चलते हैं उनमें हम Enterococcus फीकैलिस यूज करते हैं जाकर, उसका स्ट्रेन होता है A T C C two nine two one two, जो कि ग्रोथ होता है, पॉजिटिव कलर चेंजेस दे रहा है जाकर येलो की तरफ। निगेटिव में हम यूज करते हैं जाकर Streptococcus bovis A T C C nine eight zero nine, जो कि नेगेटिव कलर चेंजेस नेगेटिव देता है जाकर। तो इस तरीके से एक अंदर बायोकेमिकल टेस्ट है जो सेपरेट करने के लिए यूज किया जाता है Enterococcus को Non-Enterococcus Bacteria की तरफ से। Hope you like this biochemical series. अगर आपको लाइक अच्छा लगता है ये सीरीज तो please subscribe my channel and like also, comment भी कर सकते हैं। Thank you so much for watching and giving your times.